Hello guys, welcome my channel be positive with Priya. So friend, मैंने हेयर में कुछ अप्लाई किया है। सो आप देख सकते हो मेरा हेयर कितना सॉफ्ट, सिल्की एंड वॉल्यूम मेरा हेयर में आ गया है। सो आप जो इंस्टेंट वॉल्यूम अगर आपको हेयर में चाहिए और किसी किसी का हेयर में डैंड्रफ का प्रॉब्लम, इचिंग का प्रॉब्लम जो रहता है और स्टिकी स्टिकी बहुत टाइम हो जाता है हेयर में, ठीक है, इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए एक घरेलू नुस्खा मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ जो बहुत इफेक्टिव है। जो चलिए सो आप लोगों से शेयर करते हैं। सो इसके लिए हमें सबसे फास्ट चाहिए नीम का पत्ती। सो आप सबको पता है नीम का पत्ती, अगर नेचुरल वाला ये नीम का पत्ती मिले तो बहुत अच्छा, नहीं तो आप पाउडर वाला भी ले सकते हैं। और ये है Moringa Leaves, सहजन का पत्ती। आप लोगों को बहुत किसी को पता है, बहुत किसी को नहीं पता है इसका। ये एक हेल्पफुल पत्ती है, बहुत इसका बेनिफिट है गाइस। आप यूज़ कीजिएगा तो आपको भी इसका बेनिफिट बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। सो नेक्स्ट हमें चाहिए दही। सो आप है जो दही वो भी ले सकते हो या पैकेट का या ख़रीदा हुआ भी ले सकते हो। सो ये तीन इंग्रेडिएंट्स चाहिए मेन। सो हम जो नीम का पत्ती है ये अच्छे से धो लेंगे, थोड़ा सा टाइम 2-3 मिनट पानी में डुबो के रख देंगे, भिगो के रख देंगे, ठीक है। ये नीम का पत्ती भी और ये Moringa Leaves जो है सहजन का पत्ती, ये भी, ठीक है गाइस। आप इसका ऑल्टरनेट इसका जो पाउडर मिलता है ऑनलाइन, आपको पाउडर में लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन पे, आप पाउडर भी अप्लाई कर सकते हो। मैं यहाँ पे नेचुरल वाला जो पत्ती है वो यूज़ कर रही हूँ, आप पाउडर भी यूज़ कर सकते हो, एक ही इसका काम रहता है। सो दोनों पत्ती को ऐसे धोकर अच्छे से धो लेने के बाद एक मिक्सर के जार में हम ले लेंगे दोनों पत्ता, ठीक है गाइस। आप पाउडर भी ले सकते हो। फिर उसके बाद दही से एक पेस्ट बनाना रहता है, ठीक है। मैं इसके अंदर कोकोनट ऑयल ऐड कर रही हूँ टेबल स्पून, ठीक है। और एलोवेरा जेल, आप नेचुरल वाला जो लिप का जो एलोवेरा जेल वो निकाल के भी डाल सकते हो। और मैंने यहाँ पे एक अंडा ऐड किया है, ये ऑप्शनेबल है गाइस, आप यूज़ भी कर सकते हो और नहीं भी कर सकते हो, ठीक है। ये पूरा ऑप्शनेबल है, सो आपका मर्जी हो तो ऐड करना, नहीं तो मत करना। सो ये मेरे पेस्ट रेडी हो गया। सो मैं अप्लाई कर रही हूँ यहाँ पे पूरा स्कैल्प पे मैं अप्लाई कर लूँगी, पूरा स्कैल्प पे एक एक पार्ट्स में अप्लाई कर लूँगी। वैसे गाइस यहाँ पे जो Moringa Leaves है ये एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी से भरा हुआ है, जो स्कैल्प को एकदम क्लीन करता है, स्कैल्प को हाइड्रेट करता है। इसमें hydrating and detoxifying property hair growth में हेल्प करता है, प्रोटीन भी है और हेयर को स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी बनाता है गाइस। सो यहाँ पे मैं एक बहुत लिक्विड जो है निकल रहा था, इसलिए मैं एक घरेलू जुगाड़ जैसे कर रही हूँ, देख सकते हो, एक देसी जुगाड़ करके एक पैकेट को मैंने अपना स्कैल्प पे लगा लिया, ऐसे करके जैसे पानी नहीं निकलेगा, जो लिक्विड फॉर्म में आ रहा है पूरा नहीं आएगा।
सो गाइस देख सकते हो मेरा शावर कैप देसी जुगाड़ बन गया।
तो 1 घंटा मैं रख दूंगी, उसके बाद मैं अपने स्कैल्प को अच्छे से धो लूँगी, वॉश कर लूँगी। सो गाइस आपने देखा मैंने कैसा अपने हेयर पे इस एक पैक, एक मास्क बोल सकते हो, अप्लाई किया था, वो इससे मेरा हेयर को बहुत प्रोटीन मिला। जो ये Moringa Leaves है ना, बहुत किसी को नहीं पता है गाइस, ये बहुत हेल्पफुल एक पत्ता है, ठीक है। आपको बहुत बेनिफिट देता है, आपको हेयर ग्रोथ में भी और स्किन में भी ये बहुत काम आता है। सो गाइस आप यूज़ कीजिए, इसका बेनिफिट आपको अच्छा सा मिलेगा। सो गाइस मेरा वीडियो अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना and thank you for guys watching के लिए। Thank you.